हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होब कि आप सब लोग ठीक हूंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो स्वागत है आज आपका मेरे नए वीडियो पर आज बनाते हैं बेसन का चीला तो यह मैंने आधी कटोरी के इसाब से बेसन लिया है इसमें मैंने थोड़ा सा नमक दाल दे आए है और इसमें थोड़ी सी वजीज भी हम आज डालेंगे इसमें इतना सा दही डाल देते हैं ताकि थोड़ा खटता पणा आजाले है हुए हथा और यह दढ़ी मैने घर पे बनाई है मैंने इसकी शॉट्षर वीडियो में डाल रखा उपनर में जाना है आप देंग तो दो भचापils सकते हैं मेरे shot में जाके तो just इसमें और कुछभाना नहीं करना उब लिए इसको पहले समें मिक्स कर लेते हैं दिखो कैसे घुम रहा है और अब इसमें थोड़े लम्स आ गए हैं थोड़ी दिर हम रखेंगे ना तो वो लम्स को दी फूर जाते हैं इसको अभी टाइम है नाश्ता बनने में तो इसको रख देती हूं में कम से कम आधा घंटा वैसे बेसन का चीला बेसन रखने के लिए मतलब कोई टाइम नहीं होत क्योंकि सुझी फूलती है और उसका टेस्ट और निखर के आता है तो यह इसकी कंसिस्टेंसी है और अब इसे रख देते हैं मिल्कियों में थोड़ी देर में तो के सब्सक्राइब मैं अब मैं इसमें मिला चुकी हूँक्त in एक हरी मior स parce दो चोटे प्यांच इसमें थोड़ा मसाला डाल लेते हैं उसके बाद इसे फिर बनाते हैं तावे फे उके इसमें डाल दी मैंने थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा गरम मसाला और थोड़ा और नमक, क्योंकि नमक थोड़ा काम हो रहा था, इसे अब अच्छे से मिक्स करेंगे, खूब फेटेंगे, तो कुछ ऐसी कंसिस्टेंसी है इसकी, अगर इसमें कुछ भी सबजिया नहीं होती, वे एजिटिबल डालके थोड़ा गाड़ा सा हो जाता है, और यह है इसकी कंसिस्टेंसी रहीं, तो चलिए तब यह पे डालके है, तवा मेरा हो चुका है गरम, देखुआ किस तरीके से फेटते वे, जितना फेट होगे उतना जदा अच्छा फ्लफी बनता है और टेस्टी बन सुधी फैला देगी, हलके हातों से बिल्कुल, वरना यह सिपकेगा, क्योंकि यह पहला है और पहला जो बनते है न तो तवे का अंदाज लिया दाक कि वो कितना गरम है, कितना कम गरम है, न जदा थंदा, ना जदा गरम, पोड़ा मीडियम साइज का मीडियम फ्लेम में पक जाता है ये लेशन का चीला तो देखिए उपर से कैसे सूख गया है इस तरीके से और अब जैसे पकने लगेगा तो नीचे से तला छोड़ देगा और अगर ये नहीं पका रहेगा नीचे से और इसे ऐसी हम पलट देंगे तो वो चिपकेगा तो इसे पलट लेते हैं ये बहुत ही इजीली बन गया है इसमें मैंने घी डाला ता पहले और अगर आप नहीं भी डाले नॉंस्टिक पैन है तो इसीली बन जाता है और ये चाय के साथ थोड़ा सा उसमें सौंस ले लो बहुत ही यम रगता है बहुत ही अच्छा लगता है टेस्टी सा अब इसको पकाते हैं फिर दिखाती हूँ मैं आपको इसका क्या हाल है तो अब यह पक चुका है और मजह मैंने फिर से पल्टा दिया रही धीज़ी और अब इससWe निकाल देते हैं यह पक चुका है अच्छे जें थोड़ा हाइ फ्लम में आप पकाना चाहें थाकि अच्छे से यह थ कुछ इस तरीके से बनाई, इसे कर दूते हैं, सब, आप दूसरा छीला बनाते हैं, क house thee, तो दूसरा छीला मैंने फिर डाल दिया है, पकने के लिए, और देखिए, मैं फिर से अप लोगों को दिखा लिए, उकपर से कैसे सूख जाता है, और मैंने बूला था जितना फेटिं उतना वो अच्छे से फ्लवी फूलेगी सो गाइज प्लीज दू लाइक शेर और कमेंट और प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल थेंक यू